भूषारत्नं भुवनवलयस्य अखिल आश्चर्यरत्नं लीलारत्नं जलधिदुहितुर्देवतामौलिरत्नं चिन्तारत्नं जगति भजतां सत्सरोजद्युरत्नं कौसल्याया लसतु मम हृन्मण्डले पुत्ररत्नम्। नमः सर्वेभ्यः। प्रभु श्रीरामस्य गृहागमनस्य उत्सवस्य अस्मिन् सभायां सर्वेषां हार्दं स्वागतम्। Welcome to the last but one episode of this webinar series titled Rama, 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 the Resonance. Starting from the 10th of January, various verticals of IndicA have come together to celebrate the spirit of Prabhu Sri Ramachandra through music, conversations, stories, and intellectual discourses. Today, IndicA Today is hosting an interesting multilingual session in English, Sanskrit, and Hindi. Our speaker for today is Professor Vasantkumar Bhatt. Dr. Vasantkumar M. Bhatt has served as the professor and head, Department of Sanskrit at Gujarat University. He was also the former director of the School of Languages in the same university. He is a distinguished scholar with specialization in the Paninian system of grammar as well as manuscriptology. Dr. Bhatt is the author of 46 books, including Samskrita Vakya Samrachana, a Sanskrit self-learning book, and he has also translated the 7th and the 10th Mandala of Rigveda and Nirukta of Yaskacharya. He has also worked on the first time critical edition of the Kashmiri recension of Abhijnana Shakuntalam from the Sharada manuscripts written on the birch back. He has published over 150 research articles. Today, Dr. Bhatt will be speaking to us about Prabhu Sri Ramachandra, who as Maryada Purushottam demonstrated strict adherence to dharmic boundaries even in the face of extreme adversities. His talk will be in Hindi and Sanskrit and is titled Dharmaparipālan kī Mahimā Shri Ram. Manojji, if you can play the video.
जयतु नित्यम श्री रामः। श्री राम अपने जन्म से लेकर ही भगवान या कोई देवता विशेष नहीं थे। वे तो इक्ष्वाकुवंशीय क्षत्रिय राजा दशरथ के ज्येष्ठ पुत्र ही थे, एक साधारण मनुष्य ही थे। संस्कृत साहित्य के प्राचीन ग्रंथों से मालूम होता है कि मनुष्य राम अपने जीवन में आदि वराह की पूजा अर्चना करते थे, अर्थात वे अपने जीवन काल में देव नहीं बने थे, वे तो एक ऐतिहासिक पुरुष ही थे। रामायण में लिखा है कि राजा दशरथ ने यज्ञ नारायण की कृपा से चार पुत्र प्राप्त किए थे। ऐसे मानव राम का किन कारणों से देवत्व की कोटि में ऊर्ध्वीकरण हुआ होगा, ऐसा प्रश्न होना स्वाभाविक है। इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने के लिए हमें महर्षि वाल्मीकि प्रणीत रामायण का गहन अध्ययन करना चाहिए। श्री राम का Dharmaparipālan अद्वितीय था। रामायण में श्री राम की धर्मपरायणता स्थान स्थान पर दिखाई पड़ती है। उनके जीवन की दो प्रमुख घटनाओं की ओर हम आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहते हैं, जिनके कारण मनुष्य राम का देवत्व की कोटि में आरोहण हुआ था। कैकेयी ने दशरथ से पूर्व संकल्पित दो वरदान हठात मांग लिए, जैसे कि कौशल्या के पुत्र राम को चौदह वर्षों का वनवास दिया जाए और मेरे पुत्र भरत को राजगादी पर अभिषिक्त किया जाए। श्री राम के जीवन की यही पहली घटना है जिसमें राम ने पुत्र धर्म के परिपालन का मार्ग चुना और उसी के कारण मानव कोटि के श्री राम का देवत्व की कोटि में आरोहण होना शुरू होता है। राम को वनवास देने की बात को सुनकर तुरंत लक्ष्मण ने राम को कहा था कि हे ज्येष्ठ भ्राता राम, हमारे पिता तो कामवशात कैकेयी के प्रेम में अंध हुए हैं। इस वृद्ध कामुक पिता को हम कैद करके उसका वध कर देते हैं और अयोध्या की राजगादी को हस्तगत कर लेते हैं। लक्ष्मण के वचन श्रवणीय है। प्रोत्साहितोऽयं कैकेय्या संतुष्टो यदि नः पिता अमित्रभूतो निस्संगम बध्यताम वध्यताम अपि। अर्थात कैकेयी के द्वारा प्रेरित किए गए हमारे पिता यदि कैकेयी के सुख से संतुष्ट है तो ऐसे शत्रुभूत पिता को बंधन में डालकर उनका वध कर देना चाहिए। हे राम, मैं आपके पक्ष में अविचल खड़ा हूं। श्री राम ने यहां पर लक्ष्मण को जो वचन कहे हैं वह श्रवणीय है।
तव लक्ष्मण जानामि मयि स्नेहम अनुत्तमम विक्रमं चैव सत्यं सत्वं च तेजश्च सुदुरासदम् मम मातुर्महद्दुःखम् अतुलं शुभलक्षण। धर्मो हि परमो लोके धर्मे सत्यं प्रतिष्ठितम्। धर्म संश्रितम् अप्येतत् पितुर्वचनम् उत्तमम्। हे लक्ष्मण, मैं जानता हूं कि मुझ पर तेरा तेरा बड़ा स्नेह है। मैं तेरे तेज और पराक्रम को भी जानता हूं। मैं मेरी माता कौशल्या का अतुल दुख भी समझ सकता हूं। किंतु इस मनुष्य लोक में धर्म ही परम श्रेष्ठ है और उसी धर्म में ही सत्य प्रतिष्ठित रहता है। दूसरी ओर पिता दशरथ ने कैकेयी को जो वचन दिए थे, तदनुसार वे मुझे वनवास की आज्ञा दे सकते हैं और मुझे पितृ आज्ञा का परिपालन करना ही चाहिए, वही मेरा पुत्र धर्म बनता है। मैं उनके वचनों का कथमपि अतिक्रमण नहीं कर सकता हूं। यहां पर श्री राम ने पितृवचन का परिपालन करने को अपना पुत्र धर्म समझा है, परम कर्तव्य समझा है। एक पुत्र के रूप में वही उनके जीवन का सत्य था, ऐसा वे मान रहे हैं। जब भरत वशिष्ठ आदि कुलगुरुओं के साथ वन में जाकर राम को वापस चले आने की विज्ञप्ति करता है, साग्रह अनुनय करता है, तो भी राम ने भरत के सामने पुनरपि वनवास को ही अपना पुत्र धर्म बताया है। श्री राम भरत को कहते हैं कि लक्ष्मीश्चंद्रात् अपेयाद्वा हिमवान वा हिमं त्यजेत अतीयात् सागरो वेलां न प्रतिज्ञाम अहं पितुः। चंद्रमा में से चांदनी हट जाए, हिमालय में से हिम पिघल जाए, शैत्य नष्ट हो जाए और सागर भी अपनी मर्यादाएं लांघ जाए, ऐसा कदाचित हो सकता है, किंतु मैं पिता की प्रतिज्ञा का भंग नहीं होने दूंगा। आधुनिक काल में ऐसा प्रश्न हो सकता है कि राम का पुत्र धर्म परिपालन कैसे अन्य व्यक्ति के जीवन का आराध्य सत्य बन सकता है, क्योंकि पिताजी के वचन को सत्य ठहराने के लिए किसी पुत्र को क्यों चौदह वर्षों का वनवास स्वीकार्य बनाना चाहिए। दूसरा प्रश्न यह भी है कि राम ने अपने वैयक्तिक जीवन का बलिदान देकर क्या पाया।
यहाँ आधुनिकों को लग सकता है कि राम ने तो पितृवचन के परिपालन को धर्म मानकर अपने वैयक्तिक जीवन की आहुति दे दी, बर्बादी का मार्ग पसंद कर लिया। ऐसे धर्म धुरंधर, धर्म की धुरा को धारण करने वाले श्री राम हमारे आदर्श नहीं बन सकते हैं। तो ऐसी आधुनिक सोच को क्षण भर के रोक कर इस प्रसंग का अंतिम परिणाम क्या आया था, उस पर भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है। भरत ने देखा कि मेरे ज्येष्ठ भ्राता पिता के वचन को सत्य सिद्ध करने के लिए वनवास में आकर बैठ गए हैं। वे नहीं चाहते हैं कि एक राज्य के लिए पिताजी मिथ्यावादी सिद्ध हो जाए। तो ऐसे पितृवचनकारी भ्राता राम ही अयोध्या के सच्चे उत्तराधिकारी हो सकते हैं। तत्पश्चात भरत ने राम की पादुकाओं को श्री राम के प्रतिनिधि के रूप में स्थापित करके अयोध्या से बाहर पर्णकुटी में निवास शुरू कर दिया तथा चौदह वर्षों के बाद श्री राम को ही अयोध्या की राजगादी वापस लौटा दी। पितृवचनकारिता का यह चमत्कार था। दूसरे शब्दों में कहे तो पुत्र धर्म के परिपालन का यह सुफल था। राम के जीवन की दूसरी घटना भी कीर्तनीय है। लंका विजय के बाद श्री राम का राज्याभिषेक निष्कंटक रूप से संपन्न हो गया, किंतु दुर्भाग्यवशात अयोध्या वासियों में सीता विषयक लोकापवाद फैल जाता है। लोकापवाद के दौरान अयोध्या वासी क्या-क्या बोल रहे थे? ईदृशं हृदये तस्य सीता संभोगजं सुखम् अङ्कमारोप्य तु पुरा रावणेन बलाद्धृताम् लङ्कामपि पुरा नीताम् अशोकवनिकां गतां रक्षसां वशमापन्नां कथं रामो न कुत्स्यति। अस्माकम् अपि दा-, दारेषु सहनीयं भविष्यति यथा हि कुरुते राजा प्रजास्तम अनुवर्तते। अर्थात जिस सीता को रावण अपनी गोदी में बिठाकर बलपूर्वक अपहरण करके अशोक वनिका में ले गया था, जिसको निरंतर राक्षसों के वश में रखी गई थी, उस सीता की राम स्वयं क्यों कुत्सा नहीं करते हैं, क्यों निंदा नहीं करते हैं? अब तो प्रजा यह भी बोलने लगी थी कि राजा राम के इस निर्णय से हमें भी सहन करना पड़ेगा, क्योंकि प्रजा तो हमेशा अपने राजा के चरित्र का ही अनुसरण करती है।
ऐसे लोकापवाद को सुनकर राजा राम ने सीता का परित्याग करने का संकल्प कर लिया। यह निर्णय उनके प्रजाराधन करने के राजधर्म का अनिवार्य अंश था। राजा के रूप में श्री राम का यह धर्म था, यह कर्तव्य था कि वह प्रजाराधन में सदैव सन्नद्ध रहे। प्रजाराधन को किसी भी कीमत पर, किसी भी तरह का बलिदान देकर उनको निभाना ही था। अब यहाँ दूसरा प्रश्न होगा कि राजा के लिए प्रजाराधन करना यदि उनका राजधर्म था तो पति राम का पत्नी के प्रति भी कोई धर्म था या नहीं? यहाँ हमें सोचना चाहिए कि जब समग्र प्रजा के मानस में ऐसा विष फैल गया हो तो उसको झटिति दूर नहीं किया जा सकता है। यह कठिन है, अति कठिन है। राम की दृष्टि में भी जनमानस के शुद्धिकरण के लिए सद्यः प्रतिक्रिया दिखाना उचित नहीं था। जीवन की विषमता ही ऐसी है कि जो मनुष्य की सत्यनिष्ठा की कठोर से कठोरतम परीक्षा लेती है। श्री राम के जीवन में दो विरुद्ध धर्मों का टकराव पैदा हुआ था। एक राजधर्म का परिपालन करने से दूसरे पति धर्म को आघात पहुँच रहा था। राजधर्म का परिपालन करने से सीता को अन्याय होने की अकल्प्य विषम परिस्थिति पैदा हुई थी। यहाँ देखना है कि श्री राम ने कैसी विलक्षण बुद्धि से दोनों धर्मों का परिपालन किया था और हमारे सामने एक अति विरल आदर्श प्रस्तुत किया है। श्री राम ने सीता त्याग के बाद अश्वमेध यज्ञ करने का संकल्प किया, लेकिन वेदोक्त श्रौत याग करने के लिए श्री राम के वामांग पर उनकी सहधर्मचारिणी सीता का होना अनिवार्य था। अतः श्री राम के सामने दूसरे विवाह कर लेने का संकट आकर खड़ा हो गया। वशिष्ठादि कुलगुरुओं ने नई धर्म पत्नी को ले आने का प्रस्ताव रखा भी होगा, परंतु महर्षि वाल्मीकि हमें कहते हैं कि श्री राम ने धर्म कार्यार्थ भी दूसरा विवाह नहीं किया, बल्कि उन्होंने भरत को सूचना दी है कि यज्ञ क्रिया की पूर्व तैयारी के रूप में सबसे पहले किसी शिल्पी के घर जाकर सीता की हिरण्मयी प्रतिकृति बनवा कर ले आओ। इस विषय के श्लोक निम्नोक्त है। कांचनीं मम पत्नीं च दीक्षायां ग्नौश्च कर्मणि अग्रतो भरतः कृत्वा गच्छत्वग्रे महायशाः।
यही बात वाल्मीकि ने दूसरी बार भी कही है। श्री राम ने जब जब भी विभिन्न यज्ञ कार्य किए थे, उन सब में जानकी सीता जी के स्थान में कांचनी सीता को ही सहधर्मचारिणी के रूप में प्रतिष्ठित की गई थी। वाल्मीकि लिखते हैं कि इष्टयज्ञो नरपतिः पुत्रद्वय समन्वितः न सीतायाः परां भार्यां वव्रे स रघुनन्दनः। यज्ञे यज्ञे च पत्न्यर्थं जानकी कांचनी भवत। अर्थात सीता जी जब धरातल में प्रविष्ट हो जाती है, तब भी रघुनंदन श्री राम ने दूसरा विवाह नहीं किया था और अपने दो पुत्रों के साथ ही यज्ञ करने लगे थे। धर्म पत्नी के रूप में सीता का जो स्थान था, वह स्थान उन्होंने किसी अन्य स्त्री को कदापि नहीं दिया। यहाँ ध्यातव्य बिंदु यह है कि श्री राम ने काम पुरुषार्थ के लिए तो दूसरा विवाह नहीं किया था, परंतु धर्म पुरुषार्थ के हेतु से भी दूसरा विवाह नहीं किया था। और यज्ञ कर्म के लिए वैकल्पिक व्यवस्था के रूप में सीता की हिरण्मयी प्रतिकृति को ही अपने वामांग में स्थापित की थी, जिससे अयोध्या के नगरजनों में परोक्षतया एक संदेश प्रवाहित हो जाता है कि श्री राम के अंतःकरण में माता सीता जी पवित्र ही और पवित्र रही है, पवित्र वो मान रहे हैं, भले ही उन्होंने प्रजाराधन के कर्तव्य को निभाने के लिए उसका त्याग किया हो। युग युगांतर से भारत में जन्म लेने वाले सभी भारतीयों ने यह बात मानी है कि श्री राम ने प्रजाराधन रूप अति दुस्साध्य राजधर्म का निर्मम होकर परिपालन किया है। वह किसी अन्य पामर मनुष्य के द्वारा संभव ही नहीं था, क्योंकि उन्होंने राजा के रूप में प्रजाराधन का धर्म तो निभाया ही है, किंतु उसके साथ साथ एक पत्नीत्व के व्रत का अंगीकार करके अपने पति धर्म का भी दृढ़ता के साथ परिपालन करके दिखाया है। कश्मीर से कन्याकुमारी तक की समग्र भारतीय प्रजा ने यह बात अपने अंतःकरण में सदा काल के लिए मान ली है कि दशरथ पुत्र राम मनुष्य नहीं थे, वे तो स्वयं भगवान ही थे।
श्री राम के दिव्य चरित्र को शब्दबद्ध करते हुए महाकवि भवभूति ने भी लिखा है कि वज्रादपि कठोराणि मृदूनि कुसुमादपि लोकोत्तराणां चेतांसि को नु विज्ञातुमर्हति। श्री राम लोकोत्तर व्यक्ति थे। प्रजाराधन के लिए उनका हृदय वज्र से भी कठोर था और अपनी पत्नी सीता के लिए वे पुष्प से भी कोमल तर थे। ऐसे व्यक्ति के चरित्र को कौन पूर्ण रूप से एवं सही स्वरूप में समझ सकता है? ऐसी मनुष्य व्यक्ति को दैवी व्यक्ति ही कहना होगा। लगता है कि यज्ञ कर्म रूप धर्म कार्य करने के लिए भी दूसरा विवाह नहीं करना वह एक पत्नीत्व वाले नए युग का आरंभ था। समग्र विश्व में ऐसी घटना अन्यत्र अद्यावधि नहीं देखी गई है। यह हकीकत है, क्योंकि राम के ही घर में पिता श्री दशरथ पर्यंत तो बहुपत्नीत्व का रिवाज चल ही रहा था। श्री राम ने चाहा होता तो वे भी दूसरा विवाह कर ही सकते थे, लेकिन श्री राम ने ऐसा नहीं किया। उन्होंने ही सर्वप्रथम एक पत्नीत्व के नियम को अकथित रूप से प्रतिष्ठित कर दिया है और सभी भारतीयों ने भी इस एक पत्नीत्व को सनातन धर्म के एक अंग के रूप में आत्मसात भी कर लिया है। अब वे मनुष्य राम नहीं रहे, हमने उनको भगवान ही मान लिए हैं और भगवान से भी आगे चलकर महाविष्णु के अवतार भी मान लिए हैं। ऐसे श्री राम हमारे सर्वोत्तम आराध्य देव बन गए हैं। इस क्षण पर मेरे मन में एक श्लोक आकारित हो रहा है। भणिति ही श्रूयते नित्यं धर्मो रक्षति रक्षितः रामायणा श्रुतं किंतु देवत्वं च ददाति सः। अद्यावधि हमने महाभारत से ऐसा ही सुना है कि जिस धर्म का हम रक्षण करते हैं वही धर्म हमारी रक्षा करता है। रक्षितः धर्मः अस्मान् रक्षति इति एतत्तु अस्माभिः बहु बहु श्रुतम्, किंतु अद्य रामायणात् एतत् अधिकं ज्ञातम्। किम् अधिकं ज्ञातं? तर्हि स धर्मः परिपालितः स धर्मः देवत्वम् अपि प्रददाति। तो राम को इसी धर्मपरायणता ने ही मनुष्य राम से देव राम बना दिए हैं। जयतु नित्यम श्री रामः। आप सभी को जय सिया राम, जय सिया राम।
Jai Siya Ram. धन्यवादाः महोदयाः, and for sharing your insights and most importantly, blessing us with the punya of listening to Srimad Valmiki Ramayana. IndicA Today will soon be publishing a beautiful Sanskrit poem titled Ayodhyashtakam, composed by Dr. Bhatt on the occasion of Prana Pratishtha at Ayodhya. Also, please don't forget to join us tomorrow for the finale session of this webinar series, which is also being hosted by IndicA Today. Our co-founder, Dr. Yogini Deshpande, and Srimati Rekha Dhar, our editor, had the good fortune of speaking to Shri Shri Abhinava Shankara Bharati Mahaswami of Kudali Sringeri Mahasamsthana. It promises to be an enlightening and engrossing session. As is the custom, we end today's webinar by chanting the Rama mantras. Please feel free to unmute and chant along with me. Shri Rama Rama Rameti Rame Rame Manorame Sahasranama Tattulyam Rama Nama Varanane. Shri Ram Jai Ram Jai Jai Rama. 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 शुभरात्रि, पुनर्मिलामः। धन्यवाद।